नमस्कार दोस्तों, जी के चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे राजगिरी जलकुंड के बारे में। दोस्तों धरती पर कई जगह भौगोलिक गतिविधियों के कारण गर्म पानी के कुंड और झरने पाए जाते हैं। इसमें से अधिकतर कुंडों में विशेष औषधीय गुण होते हैं, क्योंकि इनमें कई तरह के खनिज तत्व उपस्थित होते हैं। इसलिए इन गर्म पानी के कुंडों में स्नान करने से कई तरह के रोग व बीमारियां ठीक हो जाती हैं, खासकर त्वचा संबंधी। भारत में कई जगह ऐसे कुंड पाए जाते हैं जिनमें से कई धार्मिक तीर्थ स्थल पर भी हैं, जिसके कारण इसका महत्व कई गुना बढ़ जाता है। धार्मिक जगह और औषधीय गुणों के कारण यहाँ साल भर भक्तों की भीड़ लगी रहती है। आइए जानते हैं ऐसे ही एक कुंड राजगिरी कुंड के बारे में। लेकिन दोस्तों इसके बारे में जानने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ चैनल में दिए गए बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे चैनल से जुड़े नए नए वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों पटना के समीप राजगिरी को भारत का सबसे पवित्र स्थान के रूप में माना जाता है। ये कभी मगध राज्य की राजधानी हुआ करती थी। राजगिरी सिर्फ एक धार्मिक तीर्थ स्थल ही नहीं है, बल्कि एक खूबसूरत हेल्थ रिसोर्ट के रूप में भी प्रसिद्ध है। देवनगरी राजगिरी सभी धर्मों की संगम स्थली है। कथाओं के अनुसार भगवान ब्रह्मा के मानस पुत्र राज बसु ने राजगिरी के ब्रह्मकुंड परिसर में एक यज्ञ का आयोजन कराया था। इसी दौरान आए सभी देवी देवताओं को एक ही कुंड में स्नान करने में परेशानी होने लगी। तभी ब्रह्मा जी ने यहाँ बाईस कुंड और बावन जल धाराओं का निर्माण कराया था। वे भारगिरी पर्वत की सीढ़ियों पर मंदिर के बीच गर्म जल के कई झरने हैं, जहां सप्तकर्णी गुफाओं से जल आता है। ऐसी संभावना जताई जाती है कि इस पर्वत पर स्थित भेलवाडो तालाब है, जिसमें जल पर्वत से होते हुए पहुंचता है। इस पर्वत में कई तरह के कैल्शियम जैसे सोडियम, गंधक, सल्फर हैं। इसी वजह से जल गर्म और रोग मिटाने वाला होता है। यहाँ पर आप बाईस कुंडों में स्नान कर सकते हैं। इन कुंडों के नाम अलग अलग हैं। ब्रह्मकुंड सबसे महत्वपूर्ण है। इसका तापमान पैंतालीस डिग्री सेल्सियस है। इसे पाताल गंगा के नाम से भी जाना जाता है। सभी झरनों में स्नान करने के बाद इस कुंड में लोग स्नान करते हैं, जो कि इसमें सप्त धाराएं बहती हैं। इसके नाम भी ऋषि मुनियों के नाम पर रखे गए हैं। बाईस कुंडों में ब्रह्मकुंड के अलावा मार्कंडेय कुंड, व्यास कुंड, अनंत ऋषि कुंड, गंगा यमुना कुंड, साक्षी जलधार कुंड, सूर्य कुंड, गौरी कुंड, चंद्रमा कुंड, राम लक्ष्मण कुंड। राम लक्ष्मण कुंड में एक धारा से ठंडा और दूसरी धारा से गर्म पानी निकलता है। ये एक विचित्र और चमत्कारी धारा है। दोस्तों, आपको ये कुंड कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ इसे लाइक भी कीजिए, जिससे कि हमारा प्रोत्साहन बढ़े और हम आपके लिए और अच्छे नए नए वीडियो ला सकें। दोस्तों, हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।